नमस्कार साथियों, बहुत बहुत करता हूँ स्वागत आप सभी के अपने चैनल टेक स्टडी पे। अगर आप भी बीएड में एडमिशन लेने वाले हैं, first merit list second merit list में आपका एडमिशन नहीं हुआ है, अगर आप भी spot कॉउंसलिंग के बारे में जानना चाहते हैं तो मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से पूरी डिटेल्स बताने वाला हूं कि spot कॉउंसलिंग क्या है, spot कॉउंसलिंग के अंतर्गत एडमिशन कब से शुरू होगा, कौन-कौन से उसमें भाग ले सकता है, और सबसे अहम बात, जो लोग यहाँ पे कॉलेज reset करने वाले हैं वे इस वीडियो को जरूर देखेंगे क्योंकि उनके लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। तो आप बने रहे मेरे साथ वीडियो के लास्ट तक। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप अभी तक इस चैनल पर नए हैं तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि ऐसे ही लेटेस्ट वीडियो मिलता रहे। चलिए शुरू करते हैं। जिन्हें अभी तक पता नहीं है कि spot कॉउंसलिंग क्या है, मैं आपको यहाँ पे थोड़ी सी डिटेल्स इसके बारे में दे दे रहा हूँ। अगर थर्ड काउंसलिंग के बाद भी अगर आपकी एडमिशन किसी कॉलेज में नहीं होती है तो उसके बाद आपको डायरेक्ट जो है spot कॉउंसलिंग के अंतर्गत आपका एडमिशन लिया जाएगा। आपको बुला के वहाँ पे आपके मन मुताबिक कॉलेज भी वहाँ पे प्रोवाइड कराया जाएगा। तो यह प्रक्रिया कब होगी मैं आपको बता दूं, यह प्रक्रिया जो चलने वाली है आपकी 25 दिसंबर से शुरू होने वाली है। उसके पहले अगर यहाँ पे सभी का एडमिशन हो जाता है, अगर सीटें यहाँ पे खाली रहती है तभी यहाँ पे आपको spot कॉउंसलिंग देखने को मिलेगा। अगर यहाँ पे सीटें खाली नहीं रहेगी तो यहाँ पे कोई भी spot कॉउंसलिंग नहीं होगा। लेकिन उम्मीद जताई जा रही है, जिस तरह से एल एन का रवैया रहा है, अभी तक सीटें फुल नहीं हो पाई है, बहुत सारी सीटें खाली है, तो spot कॉउंसलिंग में भी सीटें खाली रहेगी। बशर्ते उन स्टूडेंट को यहाँ पे ज़्यादा ध्यान देना होगा कॉलेज reset करने वालों को। मैं आगे बताऊंगा कि क्या करना होगा। अब यहाँ पे देखेंगे कि क्या करना होगा। 25 को यहाँ पे फाइनली पता चल जाएगा कि कितनी सीटें खाली है बीएड में एडमिशन के लिए। उसके बाद डेट ऑफ काउंसलिंग यहाँ पे physical and part fee payment की यहाँ पे व्यवस्था जो की गई है 26 से लेकर 30 तक रखी गई है। और यहाँ पे डीडी मांग रहा है, यानी कि आप देख पाएंगे यहाँ पे डिमांड ड्राफ्ट आपको यहाँ पे देना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे देखेंगे कि 31 तक यहाँ पे सारी प्रक्रिया कर ली जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखेंगे अगर आप spot कॉउंसलिंग में भाग लेना चाहते हैं तो आप 25 दिसंबर का इंतजार करेंगे। लेकिन यहाँ पे एक अहम बात आपके लिए क्या है मैं आपको अभी बताने जा रहा हूँ। अगर आप थर्ड काउंसलिंग में कॉलेज reset कर रहे हैं तो ध्यान से reset करेंगे। अब यहाँ पे 11 नंबर मेंशन किया गया है नोटिस में, आप देखेंगे कि अगली राउंड की ऑनलाइन काउंसलिंग में जिन अभ्यर्थियों को कॉलेज आवंटित कर दिया जाएगा उन्हें स्पॉट राउंड काउंसलिंग में कोई भी दवाई नहीं मिलेगी। अब यहाँ पे देखिए बहुत बड़ी अपडेट कही गई है, आप इस चीज़ को जरूर ध्यान दीजिएगा। अब देखिए करना क्या है, अगर आप थर्ड काउंसलिंग के लिए जा रहे हैं, कॉलेज reset कर रहे हैं, तो आपको क्या करना है, आपको अपने ही कॉलेज, जो भी अपने डिस्ट्रिक्ट के कॉलेज होंगे, जो आपके आसपास कॉलेज होंगे, उसी का आपको यहाँ पे ऑप्शन देना है। अगर आपके डिस्ट्रिक्ट में 4 कॉलेज है या 5 कॉलेज है तो ही आप उतना ही दीजिए। आप ऐसा नहीं कीजिए 10-15 नहीं कीजिए, आप दूसरे डिस्ट्रिक्ट का दीजिएगा तो उसमें से हो सके कोई भी कॉलेज आपको अलॉट हो जाए। अगर मान लेते हैं आप मुजफ्फरपुर के हैं, अगर आपको पटना या औरंगाबाद आपको मिल जाता है कोई भी कॉलेज, आप उसमें ऑप्शन दे देते हैं, तो मजबूरन आपको उसी जगह पे उसी कॉलेज में एडमिशन लेना होगा। उसके बाद आपको spot कॉउंसलिंग में शामिल नहीं किया जाएगा और यह एल एन जो है नोटिस में साफ कर दिया है। तो इसलिए ध्यान रखिए, आपके ज़िले में जितने भी कॉलेज है या अदर ज़िले में जहाँ पे आप जाने को सक्षम है, जहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, उतने का ही यहाँ पे चॉइस करेंगे। यहाँ पे सारी प्रक्रिया दी हुई है, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा इस नोटिस को। यहाँ पे लिखा हुआ है कि कॉलेज ऑप्शन डालते समय अभ्यर्थी तीन बातों का ध्यान जरूर रखें। पहला, कॉलेज जहाँ वे नामांकन करने को इच्छुक हो वही कॉलेज आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। दूसरा देखेंगे आपको रैंक का भी ध्यान रखना है और तीसरा जो है कॉलेज की रिक्तियाँ, यहाँ पे कितनी सीटें खाली है ये भी आपको ध्यान में रखनी है। लेकिन सबसे अहम बात आपके लिए यह हो जाती है कि अगर आप spot कॉउंसलिंग में भाग लेना चाहते हैं तो आपको कम से कम कॉलेज का चॉइस करना होगा। अब मैं आपको ऐसा प्रीफेस क्यों कर रहा हूँ, क्योंकि आप यहाँ पे देखेंगे साफ साफ लिखा हुआ है कि कोई भी कॉलेज अगर आपको अलॉट हो जाता है तो उसके बाद आपको spot कॉउंसलिंग में शामिल नहीं किया जाएगा, उसी कॉलेज में आपको एडमिशन लेना होगा। तो अगर आपके ज़िले में अगर चार कॉलेज है, पाँच कॉलेज है, प्राइवेट कॉलेज है, आप जिसके लिए दावेदार हैं, अगर आपका मार्क्स गवर्नमेंट के लिए है तो गवर्नमेंट में भी सीटें खाली है, उसके लिए आप जा सकते हैं। लेकिन ध्यान रखिए कि आप यहाँ पे कुछ ही कॉलेज का चयन करेंगे। अगर दूसरे डिस्ट्रिक्ट में जाना चाहते हैं तो आप अधिक से अधिक कॉलेज का चॉइस कर पाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे अगर आप गलती करते हैं, अगर सोचते हैं कि मुझे spot कॉउंसलिंग में जाना होगा तो आपको यहाँ पे कम से कम कॉलेज का चॉइस करना होगा जहाँ पे आपको कोई भी कॉलेज ना मिले। अगर आपको कॉलेज अलॉट नहीं होगा तब आप जो है spot कॉउंसलिंग में जा सकते हैं। तो यही प्रक्रिया है spot कॉउंसलिंग में जाने का। तो अब यहाँ पे आप पूरी तरह समझ गए होंगे कि spot कॉउंसलिंग क्या है, कैसे होगी और कब तक होगी, इसमें कौन-कौन से स्टूडेंट जा सकते हैं, ये सारी चीज़ें आप समझ गए होंगे। तो उम्मीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी तो लाइक कीजिएगा, चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ। धन्यवाद।